असलामुलीकूम प्यूर्स वेलकम टू मैं चैनल उमीद है आप सब लोगों है जसे होंगे आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करना जा रही हूं वह है क्रीम स्टार्ट एक अलग तरीके से हम आज क्रीम चार्ट बनाएंगे जिसमें फूट समय चाहिए मैं आपकल पड़े हैं पनाना स्क्रावबरीज उसके इलावा मैं इसमें यूज करूगी कॉक्टेल कलरफूल सवईयां और हमारे पास हैं यहां पे किश्मिश बदाम जो मैंने भाइल से किछीली है चिनी है और ओल पर मिल्स हैं जो हैं इसमें यूज कर रहे है मैं जब से पहले क्या करेंगे मैंने तो कप दूछ पैन में डाल लिया उसके अंदर मैं हाफ कप सवईयां जो हैं डाल जूँगी और इसको पकाल रूँगी इसमें जब तक हमारी सवईयां रेडी होती हैं उतनी देर तक हमशूस कट कर लेते हैं कर दो कर दो .... और दो पुसास सोनक इस अभरे से कि घुब। थास बंद दो मत अरो मुड़। जब भाजर से मुड़ दो कि ऑना हम मत अरी दो कि घुल इन वाल भाइव तोगा भाइव कर देख भाइब भीज़ कर देखाए प्रदियों कि देखाए है अब हम समय को उदाने लेते हैं को लोगाए जोड़ा कर देते हैं यह हम हमें घंडा कर लेंगे अब आपके चीज़े आपके लिए और बातिकी चीज़े आपके लिए देरा के चाहिए कर दो कर दो कर दाही और करीम को अच्छे से बीट कर लिया हो एक क्रीमी सा बेस्क भन गया मारे पास प्रूट्स के ऊपर शुकर पहले एड़ करने का पॉपस ही होता है कि फ्रूट्स जो है उससे ब्लैकिश ब्लैकिश नहीं होते हैं अपनी अरिजिनल कलर में जो है और अरिजिनलिटी में बाकी रखते हैं है लेट बर्ड़ा के टाइम पर आप अफटार के टाइम पर अनदे के पासे तरल टाइम नहीं होता है यह पहले छुझे प्रूट्स रिखना हो तो आप उसके ओपर शुकर एड़ कृटकर दे और चोड़ा से लामन जुग को नहीं हो इंगे ऐकर दो आपर यूजिनलिए कि दूश्री तरफ मैंने जो कलर फूल्स नहीं दूज में बनाई थी वो भी राड़ी हो गई है उनको मैंने फ्रीजर में ठंडा कर लिया था आदे के लिए उसको हमाइट कर देंगे आप देख सकते हैं फूल्स के कलर और स्वाईयों के कलर जो है वो बड़ा ही प्यारा साइज में टेक्चर दे रहे हैं जे व्यूवर्स हमारी मचेदार सी क्रीम चार्ट रेड़ी हो गई है बहत ही उम्मी लग रही है आप इसको क्यों ट्राइक हीजिएगा मुझे आपके फीटबैक का वेट रहेगा अपनी द्वाहों में याद रिखेगा जाते जाते वतने अजीज के लिए दुआ पाकिस्तान जिंदा बाद अल्हाफीस